Good morning students, welcome back to my channel study with Abhimaan. So आज मैं आप लोगों के लिए UP polytechnic entrance exam 2022 से रिलेटेड एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट वीडियो लेकर आया हूं। तो जैसा कि आप सभी स्टूडेंट्स जानते हैं कि आप लोगों का रिजल्ट आ चुका है। अब रिजल्ट आने के बाद आप लोगों को क्या करना है वही इन्फॉर्मेशन मैं आज की इस वीडियो में आप लोगों को डिटेल में बताने वाला हूं कि आप लोगों की काउंसलिंग कैसे होती है, आप लोगों को कॉलेज कैसे सेलेक्ट करना होता है, ब्रांच कैसे सेलेक्ट करनी होती है, ये सभी इन्फॉर्मेशन मैं आज की इस वीडियो में आपको डिटेल में बताने वाला हूं। और इसके अलावा जिन स्टूडेंट्स के नंबर थोड़ा कम आए हैं तो उन लोगों का एडमिशन गवर्नमेंट कॉलेज में कैसे हो सकता है, ये भी इंफॉर्मेशन मैं आज की इस वीडियो में आपको डिटेल में बताने वाला हूं। सो आज की वीडियो आप सभी स्टूडेंट्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है। वीडियो को आप लोग स्टार्टिंग से लेके एंड तक जरूर देखिएगा, तभी आपको यहाँ पे सभी बातें अच्छे से समझ में आएंगी। सो चलिए फिर आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप सभी स्टूडेंट्स अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होंगे, मैंने यहाँ पे सभी इंफॉर्मेशन पॉइंट वाइज लिखी हुई है और अभी आगे वीडियो में मैं आपको ये सभी इंफॉर्मेशन पॉइंट वाइज डिटेल में बताऊंगा और सभी बातें अच्छे से समझा भी दूंगा, जिससे आप लोगों के सभी डाउट यहाँ पे क्लियर हो जाएंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी स्टूडेंट्स को ये बता दूं कि मैंने अपना ब्लॉगिंग का एक नया चैनल क्रिएट किया है। चैनल का नाम है अभिमान ब्लॉग्स एंड लाइफस्टाइल और मैंने इस चैनल पर एक वीडियो भी अपलोड की हुई है। सो अगर अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल की लिंक मैंने आप लोगों को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप वहां से जा कर के इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और मैं आप सभी स्टूडेंट्स को बता दूं कि इस चैनल पर मैं आप लोगों से अपनी डेली लाइफ से रिलेटेड वीडियोस को शेयर करूंगा। मैं स्टडी में क्या करता हूं ये सभी इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को बताऊंगा, तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जैसे ही इस चैनल पर मेरे 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो जाएंगे उस दिन मैं फेस वीडियो भी बनाऊंगा। तो इस चैनल की लिंक मैंने आप लोगों को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप वहां से जाकर के इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए अब हम आते हैं अपनी वीडियो पे और मैं आप लोगों को यहाँ पे सभी इंफॉर्मेशन पॉइंट वाइज डिटेल में बता देता हूँ। तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे, फर्स्ट पॉइंट मैंने यहाँ पे क्या लिखा हुआ है तो मैं आपको बता दूं। देखिए आप लोगों ने अपना रिजल्ट देख लिया होगा, तो आप लोगों को करना क्या है, आप लोग मुझे अपना स्कोर कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा, ताकि मैं आप लोगों को ये बता पाऊँ कि आपको कौन सा कॉलेज और कौन सी ब्रांच सेलेक्ट करनी चाहिए। जैसा कि मैंने आप सभी स्टूडेंट्स को पहले भी कई बार बताया हुआ है कि जो यूपी पॉलिटेक्निक में आप लोगों का एडमिशन होता है वो आपके मार्क्स के बेसिस पर होता है, यानी आपके नंबर के हिसाब से, प्लस आपकी कैटेगरी भी यहाँ पे देखी जाती है और प्लस यहाँ पे आपकी रैंक देखी जाती है। ध्यान रखिएगा, इन तीन चीज़ों की बेसिस पर आप लोगों का एडमिशन होता है। एक तो आपके नंबर और प्लस आपकी रैंक और प्लस आपकी यहाँ पे कैटेगरी, यानी कैटेगरी वाइज आप लोगों को छूट देखने को मिलती है। तो आप लोग मुझे कमेंट करके अपना फाइनल रिजल्ट ज़रूर बता दीजिएगा। और मैं आप सभी स्टूडेंट्स को ये बता दूं, जो मेरे चैनल के टॉप स्टूडेंट्स होंगे उनके ऊपर मैं अलग से वीडियो भी बनाऊंगा, तो आप सभी लोग मुझे अपना स्कोर ज़रूर बता दीजिएगा। देखिए, जब आप लोग अपना स्कोर बताइएगा ना, तो अपना नाम ज़रूर लिख दीजिएगा, अपना नाम, अपने फाइनल मार्क्स लिखिएगा जो आपको नंबर मिले हुए हैं, और प्लस जो आपकी रैंक है वो आपको लिख देनी है। तो जो टॉप स्टूडेंट्स होंगे उनके ऊपर मैं अलग से वीडियो भी बनाऊंगा, वीडियो में मैं उनका नाम भी लूँगा। तो आप लोग कमेंट करके अपना स्कोर ज़रूर बता दीजिएगा ताकि मैं यहाँ पे टॉप स्टूडेंट्स के ऊपर अलग से वीडियो बना सकूँ, ठीक है। और देखिए, जिन स्टूडेंट्स के नंबर कम आए हुए हैं उनको भी अपना स्कोर बताना है ताकि मैं आप लोगों को ये बता पाऊँ कि आपको कौन सा कॉलेज सेलेक्ट करना चाहिए। देखिए, जहां तक हो सकेगा मैं आप लोगों की पूरी हेल्प करूंगा और कोशिश करूंगा कि आप सभी लोगों का एडमिशन इस बार ज़रूर हो जाए। और जो टिप्स मैं आपको बताऊंगा अगर आप फॉलो करेंगे ना तो आपका एडमिशन हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो पहला पॉइंट मैंने यहाँ पे क्लियर कर दिया। अब सेकेंड पॉइंट मैंने यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि जिन स्टूडेंट्स के मार्क्स कम आए हैं वो स्टूडेंट्स क्या करें, क्या इस बार 2022 में कम मार्क्स पर भी सरकारी कॉलेज में एडमिशन मिलेगा? तो इस क्वेश्चन का आंसर है हाँ, अगर आपके नंबर कम है ना तो फिर भी आपका एडमिशन इस बार हो जाएगा। क्यों हो जाएगा, मैंने आप लोगों को पहले भी कई बार बताया हुआ है कि जो इस बार आवेदन हुए थे वो सबसे कम आवेदन हुए थे और बहुत सारे स्टूडेंट्स ने एग्ज़ाम भी छोड़ दिया था, सत्तर हज़ार से ज़्यादा स्टूडेंट्स ने एग्ज़ाम भी नहीं दिया था। तो इस बार सीटों की संख्या ज़्यादा है और आवेदन कम हुए थे, तो इस बार पूरे पूरे चांसेस है जिन स्टूडेंट्स के नंबर कम भी है ना उनका भी एडमिशन इस बार हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, तो देखिए ये बताने से पहले मैं आप लोगों को यहाँ पे काउंसलिंग के बारे में डिटेल में इंफॉर्मेशन अभी आगे बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को यहाँ पे ये बताना चाहूँगा कि काउंसलिंग करवाते समय जिन स्टूडेंट्स के नंबर कम हैं, आप लोगों को एक बात का ध्यान रखना है कि आप लोगों को टॉप कॉलेज बिल्कुल भी सेलेक्ट नहीं करना है। अगर आपके नंबर कम हैं तो आपको टॉप कॉलेज बिल्कुल नहीं सेलेक्ट करना है। जिन स्टूडेंट्स के नंबर थोड़ा कम आए हैं ना, उनके लिए मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा और आप लोगों को कुछ कॉलेजेस की लिस्ट में बताऊंगा, कुछ कॉलेजेस के नाम मैं आपको बताऊंगा।
अगर आप उन कॉलेजेस में से काउंसलिंग करवाते समय अपना कॉलेज सेलेक्ट करेंगे तो आपका एडमिशन 100% हो जाएगा। तो ये बात आप लोग ध्यान रखिएगा। जिन स्टूडेंट्स के नंबर कम हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूं कि काउंसलिंग करवाते समय आपको टॉप कॉलेज बिल्कुल नहीं सेलेक्ट करना है। मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा जहां पे मैं आपको कुछ कॉलेजेस की लिस्ट बताऊंगा। उन कॉलेजेस में से अगर आप कॉलेज अपना सेलेक्ट करेंगे तो आपको गवर्नमेंट कॉलेज भी मिल जाएगा और प्लस आपको ब्रांच भी अच्छी मिल जाएगी। तो ये बात आप लोग ध्यान रखिएगा। तो आप लोगों को टेंशन लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। जिन स्टूडेंट्स के नंबर कम भी हैं उनका भी एडमिशन इस बार हो जाएगा। बस आपको कुछ बातों का ध्यान रखना। जब काउंसलिंग स्टार्ट होगी ना, मैं आपको एक एक बातें बता दूंगा, टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अब मैं आपको यहाँ पे ये बता देता हूँ कि आप लोगों की काउंसलिंग कैसे होती है, क्योंकि अब आपका रिजल्ट आ चुका है, अब काउंसलिंग ही स्टार्ट होगी आप लोगों की। तो देखिए, मैं आपको बता दूं, बहुत ही जल्द यूपी पॉलिटेक्निक की ऑफिशियल वेबसाइट पर काउंसलिंग का शेड्यूल आ जाएगा। जैसे ही काउंसलिंग का शेड्यूल आएगा मैं आप लोगों को इन्फॉर्म कर दूंगा। अब देखिए, काउंसलिंग करवाते समय आपके डॉक्यूमेंट्स क्या लगेंगे ये मैं आपको बता देता हूं। तो देखिए, जब आप लोग काउंसलिंग करवाने के लिए जाएंगे ना, तो केवल आपका, देखिए, आपके पास आपका एडमिट कार्ड होना चाहिए, ठीक है। एडमिट कार्ड अपने साथ में रखिएगा। और इसके अलावा जो आपका रिजल्ट है, जिसे आप लोग रैंक कार्ड भी बोलते हैं, जो आपका कल रिजल्ट आया है ना, उसका प्रिंट आउट ले लीजिएगा। बस जितनी भी डिटेल्स लगेंगी उसी में से लगेंगी और इसके अलावा आपको किसी भी डॉक्यूमेंट की ज़रूरत वहाँ पे नहीं पड़ेगी। देखिए, जब आप लोग काउंसलिंग करवाने के लिए जाएंगे ना, तो वहाँ पे आपको करना क्या होगा वो मैं आपको बता दूं। देखिए, सबसे पहले आप लोगों को रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो आप लोगों की रजिस्ट्रेशन फ़ीस अलग से लगती है, ध्यान रखिएगा। जब ऑफिशियल शेड्यूल आएगा काउंसलिंग का तो मैं आपको बता दूंगा कि रजिस्ट्रेशन फ़ीस इस बार कितनी लगेगी, क्योंकि यहाँ पे अभी रजिस्ट्रेशन फ़ीस के बारे में कुछ बताया नहीं गया है। तो देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना होगा, अपना रजिस्ट्रेशन करना होगा, अपनी डिटेल्स वहां पे फिलअप करनी होगी। फिर इसके बाद आपको क्या करना होता है, उसके बाद आपको चॉइस फिलिंग करनी होती है। देखिए, चॉइस फिलिंग से मतलब क्या हो जाएगा कि आप किस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं, आपको कॉलेज का नाम वहाँ पे सेलेक्ट करना होगा और प्लस आप किस ब्रांच से एडमिशन लेना चाहते हैं ये आपको सेलेक्ट करना होगा। और मैं आपको बता दूं, आप एक साथ में कई कॉलेजेस को सेलेक्ट कर सकते हैं और एक साथ में कई ब्रांच को सेलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन मैं आप सभी स्टूडेंट्स को ये रिकमेंड करूंगा कि जो कॉलेज आपको पसंद है अभी से डिसाइड कर लीजिए। देखिए, जिन स्टूडेंट्स के मार्क्स अच्छे आते हैं उनकी यही चॉइस होती है कि हम टॉप कॉलेज में एडमिशन लें। तो जो कॉलेज आपको पसंद हो एक बार अपना डिसाइड कर लीजिएगा। और जब काउंसलिंग करवाने के लिए जाइएगा ना, तो जब आप लोग चॉइस फिलिंग करेंगे तो पहले नंबर पे वही कॉलेज सेलेक्ट कीजिएगा जो आपको पसंद है, और पहले नंबर पे वही ब्रांच सेलेक्ट कीजिएगा जो ब्रांच आपको पसंद है। फिर इसके बाद आप सेकेंड चॉइस, थर्ड चॉइस, इसके अलावा अपनी कई चॉइस वहाँ पे फिलअप कर सकते हैं। तो ये मैंने आपको बता दिया है। और जब आप लोग रजिस्ट्रेशन करने के लिए जाएंगे तो देखिए आप लोगों को करना क्या होगा, आप लोगों को साइन इन करना होगा अपने पासवर्ड के थ्रू। तो पासवर्ड तो आप लोगों को पहले से ही पता होगा, तभी तो आप लोगों ने अपना रिजल्ट डाउनलोड किया, ये सब तो आपको पता ही होगा। देखिए आपको अपना मोबाइल नंबर, ठीक है, ऐसा मोबाइल नंबर एंटर कीजिएगा जो चल रहा हो। जब आप लोग काउंसलिंग करवाने के लिए जाएंगे, जब रजिस्ट्रेशन करेंगे, मोबाइल नंबर आपका वहाँ पे लगेगा, प्लस आपकी जीमेल आईडी लगेगी, ठीक है। जीमेल आईडी तो आप सब लोगों की होगी, तो ये आपके लगेगी। और इसके अलावा आपका एडमिट कार्ड आपके पास होना चाहिए और प्लस आपका रिजल्ट होना चाहिए, और इसके अलावा कोई डॉक्यूमेंट यहाँ पे नहीं लगेगा काउंसलिंग करवाते समय, ठीक है। तो देखिए जब आप लोग चॉइस फिलिंग कर लेंगे, फिर इसके बाद आपको क्या करना होगा, चॉइस लॉकिंग अपनी करनी होगी। जब चॉइस लॉक कर देंगे आप लोग, फिर उसके बाद देखिए क्या करना होगा आपको। उसके बाद आप लोगों का सीट अलॉटमेंट का रिजल्ट आएगा। जब सीट अलॉटमेंट का रिजल्ट आएगा, आपको ये पता चलेगा कि आपको कौन सा कॉलेज मिला है और कौन सी ब्रांच मिली है। अगर आपको आपका मनपसंद कॉलेज मिल गया और ब्रांच भी मिल गई, तो आपको क्या करना होगा, आपको अपना एडमिशन लेना होगा। ध्यान रखिएगा, जब एडमिशन होगा फिर इसके बाद आपको अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाने के लिए जाना होगा। और देखिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के ऊपर मैंने अलग से वीडियो बनाई है कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपके लगने वाले हैं। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो चैनल पे जाके आप लोग देख जरूर लीजिएगा, ठीक है। तो ये आपकी काउंसलिंग की प्रोसेस है। जिस दिन से आपकी काउंसलिंग स्टार्ट होगी मैं आप लोगों को एक-एक इन्फॉर्मेशन बता दूंगा, टेंशन लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। अब एक खास बात मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं, जब आप लोग काउंसलिंग करवाइएगा ना, तो काउंसलिंग के समय आप लोग केवल गवर्नमेंट कॉलेज ही सेलेक्ट कीजिएगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या करते हैं, उनको काउंसलिंग के बारे में कोई आइडिया नहीं होता है और वो गलती से क्या करते हैं, गवर्नमेंट कॉलेज की जगह प्राइवेट कॉलेज को सेलेक्ट कर लेते हैं, ध्यान नहीं देते हैं। तो अगर गलती से भी आपने अगर प्राइवेट कॉलेज सेलेक्ट कर लिया तो आपको वही कॉलेज मिलेगा, ध्यान रखिएगा। तो प्राइवेट कॉलेज आपको बिल्कुल भी सेलेक्ट नहीं करना है, ये गलती मत कीजिएगा, नहीं तो फिर आपके एडमिशन में प्रॉब्लम हो सकती है। लास्ट ईयर बहुत सारे स्टूडेंट्स ने ये गलती की हुई थी। मैंने कई बार बताया था कि जब काउंसलिंग करवाइएगा तो वहाँ पे कॉलेज लिस्ट पूरी आपको देखने को मिलती है, तो वहाँ पे लिखा होता है जो, जो कॉलेज आपका गवर्नमेंट होता है वहाँ पे गवर्नमेंट लिखा होता है, और जो प्राइवेट होता है वहाँ पे प्राइवेट, आपको वैसे ही पता चल जाएगा।
देखिए, जिन स्टूडेंट्स के नंबर कम हैं, मैं उन लोगों की बात भी यहाँ पे कर रहा हूँ, आप लोगों को भी प्राइवेट कॉलेज नहीं सेलेक्ट करना है। अगर प्राइवेट कॉलेज एक बार सेलेक्ट कर लेंगे ना तो गवर्नमेंट कॉलेज आपको मिलने वाला है नहीं, तो ये गलती आपको नहीं करनी है। और देखिए, अगर आपके नंबर कम है ना, फिर भी आप लोग काउंसलिंग ज़रूर करवाइएगा। देखिए, इस बार आप लोगों के एडमिशन होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा हैं। अगर नंबर कम भी हैं फिर भी आपको काउंसलिंग ज़रूर कराना है, ये आप लोग ध्यान रखिएगा। आप लोगों का एडमिशन ज़रूर हो जाएगा, टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। जब काउंसलिंग का शेड्यूल आएगा, जब काउंसलिंग स्टार्ट होगी, मैं आप लोगों को कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स बता दूंगा। अगर आप ये टिप्स एंड ट्रिक्स फॉलो करेंगे काउंसलिंग के समय तो आपका एडमिशन हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। मैं कॉलेजेस की लिस्ट आप लोगों को बहुत ही जल्द बता दूंगा। काउंसलिंग स्टार्ट होने से पहले मैं आप लोगों को कुछ कॉलेजेस की लिस्ट दूंगा, वहां पे आपका एडमिशन आसानी से कम नंबर में भी हो जाएगा और आपको ब्रांच भी अच्छी मिल जाएगी। ठीक है, तो देखिए मैंने नीचे यहाँ पे क्या लिखा था कि काउंसलिंग करवाते समय आप सभी स्टूडेंट्स को किन बातों का ध्यान रखना है, ये तो मैंने आपको ऊपर ही बता दिया है कि आप लोगों को किन किन बातों का ध्यान रखना है। ठीक है, तो एक बार फिर से मैं आपको रिपीट करके बता दे रहा हूँ। देखिए, आप लोग मुझे अपना स्कोर कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा। देखिए, जो टॉप स्टूडेंट्स हैं मेरे चैनल के, जिन लोगों ने अच्छी परफॉर्मेंस की है, उनके ऊपर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा। तो मैं आप सभी स्टूडेंट्स को बता दूं, जब आप लोग अपना स्कोर मुझे बताइएगा तो अपना नाम ज़रूर लिख दीजिएगा, प्लस अपना स्कोर लिख दीजिएगा और प्लस अपनी रैंक लिख दीजिएगा। ठीक है, ताकि मैं आप लोगों के ऊपर अलग से यहाँ पे वीडियो बना सकूं। और देखिए, जिन स्टूडेंट्स के नंबर कम हैं उन लोगों की बात भी मैं यहाँ पे कर रहा हूँ कि आप लोग स्कोर ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं आप लोगों को ये रिकमेंड कर सकूँ कि आप लोगों को कौन सा कॉलेज सेलेक्ट करना चाहिए। एक बार फिर से मैं आपको रिपीट करके बता दूँ, जैसे आपके नंबर आए हैं, जैसे आपकी रैंक है और प्लस आपकी कैटेगरी, उसी के अकॉर्डिंग अपना कॉलेज सेलेक्ट कीजिएगा। अगर नंबर कम है तो टॉप कॉलेज मत सेलेक्ट कीजिएगा, और अगर आपके नंबर अच्छे हैं तो आप जो चाहें वो कॉलेज सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये सभी इंफॉर्मेशन मैंने आपको बता दी है। जैसे ही काउंसलिंग का ऑफिशियल शेड्यूल आएगा मैं आप लोगों को इन्फॉर्म कर दूंगा। सो यही इन्फॉर्मेशन आज की इस वीडियो में आप लोगों को बतानी थी। तो एक बार फिर से मैं आपको यहाँ पे रिपीट करके ये बता दूं कि मैंने अपना व्लॉग का एक नया चैनल क्रिएट किया है। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल की लिंक मैंने आप लोगों को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप वहां से जाकर के इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।
तो मैंने यहाँ पे आप लोगों की काउंसलिंग से रिलेटेड Important Information बता दी है, सब कुछ मैंने आपको डिटेल में बता दिया है और जिस दिन से काउंसलिंग स्टार्ट होगी उस दिन भी मैं आपको सभी इंफॉर्मेशन डिटेल में बता दूंगा। तो अगर आज की इस वीडियो में आप लोगों को कोई बात नहीं समझ में आई हो तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं और अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और साथ ही साथ हमारे चैनल Study With Abhimaan को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो आज की वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.